जय हिंद साथियों, आप सभी लोगों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। और आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आइए आज हम 10 मिनट में सीखते हैं hormones और हमारे शरीर के अंदर कौन सी बड़ी ग्रंथि है और कौन सी छोटी ग्रंथि है। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देर किए हुए। ठीक है, तो आप देखिए सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है? लार्जेस्ट। ठीक है, ये तो भाग रहा, ये तो भाग रहा भाई, नहीं भागो नहीं। ठीक है, आपसे पूछा जाए सबसे बड़ी ग्रंथि, लार्जेस्ट ग्लैंड कौन सी होती है, तो आप कहेंगे लार्जेस्ट ग्लैंड जो होती है हमारी यकृत होती है, लीवर होती है। हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि लीवर होती है। दूसरा सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी होती है, तो पीयूष ग्रंथि होती है सेकंड नंबर पे, लेकिन पहले नंबर पर आती है पीनियल। पीनियल सबसे छोटी ग्रंथि है। दूसरे नंबर पर पीयूष ग्रंथि जो कि मटर के दाने के आकार की होती है। हमारे पेपर में हमेशा पिट्यूटरी ग्लैंड ही आती है, पिट्यूटरी ग्लैंड यानी कि पीयूष ग्रंथि। सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? थायराइड है। सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? थायराइड, जिसका आकार एच आकार का होता है, जिसका आकार एच आकार का होता है, गले में स्थित होता है, गले में स्थित होता है। सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि कौन सी होती है? अग्न्याशय। सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि कौन सी है? अग्न्याशय यानी कि पैंक्रियाज होती है। और ये दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि भी होती है। अगर हमारे शरीर की सबसे दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है तो अग्न्याशय। और बच्चे अग्न्याशय सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि भी है, यानी कि एंडोक्राइन भी होती है और एक्सोक्राइन भी होती है। क्लियर है। दूसरा लैंगिक जैविक घड़ी कौन सी होती है? पीनियल। लैंगिक जैविक घड़ी कौन सी होती है? पीनियल होती है, पीनियल। ठीक है, मास्टर ग्रंथि का, मास्टर ग्रंथि या ग्रोथ ग्रंथि किसे कहा जाता है? पीयूष ग्रंथि को कहा जाता है, जो कि पिट्यूटरी ग्लैंड आपके मस्तिष्क के अधर भाग में स्थित होती है, मस्तिष्क के अधर भाग में स्थित होती है। मेरे मुंह से भी निकले शब्द बच्चे रामबाण होंगे आपके लिए। ठीक है, मास्टर ऑफ मास्टर किसे कहते हैं? हाइपोथैलेमस को कहा जाता है। हाइपोथैलेमस, हाइपोथैलेमस बच्चे जिस जो आपके फीलिंग्स को कंट्रोल करता है उसे हाइपोथैलेमस कहते हैं। हमारे माइंड के, माइंड के बच्चे हाँ क्या कहते हैं, फोर ब्रेन का पार्ट होता है, फोर ब्रेन का पार्ट होता है। और सबसे बड़ी जो ग्रंथि, सबसे बड़ा अंग जो होता है वो आपका त्वचा होता है। सबसे बड़ा अंग कौन सा होता है बच्चे? आपका त्वचा होता है। ठीक है, तापमान को नियंत्रित करता है, मतलब रेगुलेट, हाँ regulate body temperature, regulate body temperature, वो भी कौन सा है बच्चे? आपका हाइपोथैलेमस ही होता है। ग्रंथि में ग्रंथि कौन सी होती है? पैराथायराइड ग्रंथि। इसके बारे में एक बात यह भी लिखिएगा, पीयूष ग्रंथि से स्वतंत्र कार्य करती है, पीयूष ग्रंथि से, पीयूष ग्रंथि से स्वतंत्र कार्य करती है, स्वतंत्र कार्य करती है। पीयूष ग्रंथि से बच्चे कैसा कार्य करती है? तो पीयूष ग्रंथि से स्वतंत्र कार्य करती है, ये बात याद रख लीजिएगा। ठीक है, किससे? तो पीयूष ग्रंथि से स्वतंत्र कार्य करती है। बुढ़ापे की डोर किसे कहा जाता है? तो बाल्यावस्था की ग्रंथि किसे कहा जाता है? बुढ़ापे की डोर यानी कि चाइल्डहुड, चाइल्डहुड ग्लैंड किसे कहते हैं और बुढ़ापे की डोर किसे कहते हैं? तो थाइमस ग्रंथि को कहते हैं। थाइमस ग्रंथि के अंदर ही लिम्फोसाइट, लिम्फोसाइट का बच्चे क्या होता है? प्रशिक्षण होता है। लिम्फोसाइट का प्रशिक्षण केंद्र कौन सा होता है? ट्रेनिंग, ट्रेनिंग सेंटर कौन सा होता है? थाइमस होता है। यहां से जो hormones निकलता है वो थाइमोसिन hormones निकलता है। कौन सा hormones? Thymosin hormones निकलता है। Forest gland, three F gland, आपातकालीन ग्रंथि, अधिवृक्क ग्रंथि और एड्रिनल, एड्रिनलिन। ठीक है, कौन सी होती है? Forest gland, three F gland, आपातकालीन ग्रंथि, ये सभी के सभी किसे कहा जाता है? अधिवृक्क ग्लैंड को कहा जाता है। ठीक है, गोनेडो ग्लैंड यानी कि जनन ग्रंथि कौन कौन सी होती है? वृषण और अंडाशय। वृषण पुरुष में होता है और अंडाशय फीमेल के अंदर होता है, महिला के अंदर होता है।
नेक्स्ट है, त्वचा को रंग देने वाला हार्मोन्स कौन सा होता है? मेलानिन होता है। त्वचा को रंग देने वाला हार्मोन्स बच्चे मेलानिन है, ठीक है। वृद्धि हार्मोन्स एसटीएच और जीएच हार्मोन्स होते हैं, एसटीएच हार्मोन्स और जीएच हार्मोन्स होते हैं वृद्धि hormone. Love hormones, birth hormones, relaxation hormones, प्रसव कराने वाला हार्मोन्स मिल्क हार्मोन्स, गर्भपात का हार्मोन्स किसे कहा जाता है? तो बच्चे ऑक्सीटोसिन को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? तो ऑक्सीटोसिन हार्मोन्स को कहा जाता है। किसे? ऑक्सीटोसिन हार्मोन्स को कहा जाता है। ये बात याद कर लेंगे, बड़ा अच्छा हार्मोन्स होता है ऑक्सीटोसिन। मूत्र को नियंत्रित करने वाला हार्मोन्स कौन सा होता है? वैसोप्रेसिन, जिसे एडीएच कहा जाता है। घेंघा, घेंघा कारक हार्मोन्स, ठीक है, घेंघा कारक हार्मोन्स यानी कि गलगंड रोग जो होता है, ठीक है, ग्वाइटर रोग, या फिर बच्चे आप इसे क्या कहते हैं? गलगंड रोग कहते हैं, गलगंड, ठीक है, कौन सा गलगंड रोग कहता है? तो गलगंड रोग जो होता है बच्चे वो कौन सा होता है आपका? थायरो, किससे होता है? तो थायरॉक्सिन से होता है, या फिर आप कह सकते हैं, अगर आप कह सकते हैं तो हार्मोन्स किससे, हार्मोन्स नहीं दिया है तो आयोडीन की कमी से हो जाता है घेंघा रोग, ठीक है। जीवन रक्षक हार्मोन्स कौन सा होता है? कार्टिसोल। कार्टिसोल को बच्चे जीवन रक्षक हार्मोन्स कहा जाता है, जबकि दौड़ के अंतिम समय में निकलने वाला हार्मोन्स जो होता है वो आपका होता है एड्रीनल, एड्रीनलिन हार्मोन्स होता है। थ्री एफ हार्मोन्स, लड़ो उड़ो हार्मोन्स किसे कहा जाता है? तो आपका आंसर है सर थ्री एफ हार्मोन्स, लड़ो उड़ो हार्मोन्स एड्रीनलिन हार्मोन्स को कहते हैं। मिनरल और जल को संतुलित करने वाले हार्मोन्स को क्या कहते हैं? एल्डी, एल्डोस्टेरोन कहा जाता है, एल्डोस्टेरोन कहा जाता है, दैट्स ठीक है, समझ में एल्डोस्टेरोन कहते हैं। संकटकालीन परिस्थितियों में, संकटकालीन परिस्थितियों में उचित निर्णय लेने वाला हार्मोन्स भी आपका कौन सा होता है? एड्रेनलिन हार्मोन्स होता है, और जल्दी से आप वहां से भाग लेते हो, इसलिए इसे three F four S hormones कहा जाता है। रुकी हुई हृदय गति को प्रारंभ करने वाला हार्मोन्स नॉर एड्रेनलिन होता है, नॉर एड्रेनलिन होता है, ये बात याद कर लीजिएगा। महिला में वृद्धि, महिला वृद्धि एवं विकास हार्मोन्स कौन सा होता है? एंड्रोस्टेरोन होता है, ठीक है, कौन सा होता है? एस्ट्रोजन होता है, एस्ट्रोजन। महिला वृद्धि एवं विकास, महिला में बच्चे स्तन का विकास हो रहा है, महिला में महिला की आवाज पतली हो रही है, महिला का, महिला की, महिला की कमर चौड़ी हो रही है, तो ये सब कौन कराता है? आप कहेंगे एल्डोस्टेरोन कराता है। पुरुष, ठीक है, पुरुष वृद्धि एवं विकास हार्मोन बच्चे कौन सा होता है? एंड्रो, एंड्रोजन होता है और टेस्टोस्टेरोन होता है, ठीक है, टेस्टोस्टेरोन होता है, ये बात याद करेंगे। अंडाणु और शुक्राणु के निर्माण में सहायक कौन सा होता है? तो एफएसएच होता है, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन जिसे कहते हैं, ठीक है। अंडे के निषेचन को प्रेरित करने वाला हार्मोन्स कौन सा होता है? ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन्स होता है। कौन सा हार्मोन्स होता है? ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन्स होता है। नेक्स्ट है गर्भ धारण करने वाला, गर्भ धारण करने वाला हार्मोन्स कौन सा होता है? तो प्रोजेस्ट्रॉन होता है, मिल्क प्रोड्यूसिंग हार्मोन्स होता है, ठीक है, प्रोजेस्ट्रॉन होता है जिसे आप क्या कहते हैं? मिल्क प्रोड्यूसिंग हार्मोन्स होता है, मिल्क प्रोड्यूसिंग हार्मोन्स होता है। प्रसव में सहायक हार्मोन्स बचे कौन सा है? रिलैक्सेशन। प्रसव में सहायक हार्मोन्स कौन सा होता है? रिलैक्सेशन हार्मोन्स होता है। मासिक धर्म को नियंत्रित करने वाला, देखो ये इंपॉर्टेंट है, आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है, हरियाणा में भी आया था, ठीक है। तो मासिक धर्म को नियंत्रित करने वाला हार्मोन्स या फिर एंडोमेट्रियम को नियंत्रित करने वाला, रिपेयर करने वाला हार्मोन्स कौन सा होता है? एंडोमेट्रियम बच्चे गर्भाशय की एक परत होती है, उस परत को नियंत्रित करने वाला, रिपेयर करने वाला हार्मोन्स कौन सा होता है? आपका आंसर है एस्ट्रोजन। और अगर ग्रंथि पूछा जाए तो पीनियल ग्रंथि के द्वारा क्या होता है? मासिक चक्र यानी कि मेंस्ट्रुअल साइकिल यानी कि पीरियड जो होता है वो कंट्रोल किया जाता है, नियंत्रित किया जाता है।
ठीक है, मिल्क का फॉर्मेशन करने वाला हार्मोन्स प्रोजेस्ट्रॉन होता है, जबकि मिल्क रिलीजिंग हार्मोन्स जो होता है वो ऑक्सीटोसिन होता है। मिल्क रिलीजिंग हार्मोन्स जो होता है वो ऑक्सीटोसिन होता है। ठीक है, लिख लीजिए, बड़ी अच्छी बात है। और बच्चे अगर इसको डिटेल में पढ़ना है, बहुत अच्छी तरीके से एक एक पॉइंट को समझना है, जानना है, तो आप संकल्प बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि 2024-25 के लिए है। न्यू सीईटी जो 2024 आ रही है, हरियाणा कांस्टेबल या एसआई के लिए जो पोस्ट आ रही है उसके लिए मात्र नौ सौ निन्यानवे रुपए का ये बैच है, चौदह नवंबर तक। ठीक है, चौदह नवंबर तक ये ऑफर उपलब्ध है। क्लास प्रारंभ हो चुकी है तेईस अक्टूबर से। इसमें कोई रुपया को, कूपन कोड रिक्वायर्ड नहीं, लेकिन जो आप पुराने बच्चों कभी अभी आप कुरुक्षेत्र लिए हो या कोई और बैच लिए हो हमारा, ठीक है, तो इन सारे बैचों के लिए आपको कोड जो डालना होगा एच एस एस सी दो सौ डालना होगा और आप दो सौ रुपए तक की छूट ले सकते हैं। इसमें तक की छूट ले सकते हैं, दो सौ रुपए की नहीं, तक की ले सकते हैं, बात याद रख लेना, बाद में मत कहना। ठीक है, तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप सभी अपने दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए, अपने सभी जरूरतमंद दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए। अगर चैनल पर अगर नई या नए आए हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसे ही वीडियो मैं लाता रहूंगा। और दूसरी चीज क्या करते हैं, अगर आप हमारे कोर्स से नहीं जुड़े हुए हैं तो अभी मौका है, जल्दी जल्दी जुड़ जाइए, फिर क्लास देर हो जाएगी, क्लास छूट जाएगी तो आपको दिक्कत होगी। Tata, bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं शाम में सात बजे यूट्यूब पे।